नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जिस तरीके से लगातार कर्नाटका के विधानसभा चुनाव में बजरंग बली और भगवान श्री राम को अहम मुद्दा बनाया जा रहा था और तमाम जगहों पर इसके पोस्टर और बैनर दिखाई दे रहे थे ताकि किसी तरीके से इस चुनाव को जीता जा सके, तो वहीं दूसरी ओर अब जब चुनाव हो गए हैं, congress party इस चुनाव को जीत गई है, तो siddaramaiah जो कि कांग्रेस के वरिष्ठ लीडर है, उनके आवास के बाहर जो पोस्टर लगा था भगवान श्री राम और हनुमान का, वो पोस्टर दरअसल निकाला जा रहा है। बता दें कि जैसे ही एएनआई के द्वारा इस वीडियो को पोस्ट किया जाता है, तमाम लोग इस ट्वीट को देखने के बाद गुस्से में आ गए हैं। लोगों का ये कहना है कि एक बार फिर से कांग्रेस का पर्दाफाश हो चुका है और किस तरीके से चुनाव के दौरान हिंदू का चोला ओढ़ लेते हैं, ये भी लोगों ने अब साफ तौर से देख लिया है। बता दें कि BJP नेता तेजिंदर पाल सिंह बग्गा भड़क चुके हैं। उन्होंने तो सीधे तौर पर कांग्रेस को चुनावी हिंदू तक कह दिया है। तो वहीं दूसरी ओर अब कर्नाटका में जहां पाकिस्तान जिंदाबाद है के नारे लगते हुए सुनाई दिए थे, तो वहीं दूसरी ओर अब tipu sultan जिंदाबाद के भी नारे लग रहे हैं। बता दें कि एक बच्चे को tipu sultan बनाया गया है और इसके बाद वहां पर tipu sultan के जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं। दरअसल देखने को मिला था कि जब तक कर्नाटका में कांग्रेस की सरकार थी तब तक वहां पर दो तीन सालों तक tipu sultan की जयंती मनाई जाती थी। हालांकि बाद में जब यहां पर BJP सरकार आती है तो उसने इसे रद्द कर दिया गया था और उसके बाद से tipu sultan की जयंती नहीं मनाई जा रही थी। लेकिन एक बार फिर से siddaramaiah ने इसका ऐलान किया था कि कांग्रेस अगर चुनाव जीत करके कर्नाटका में आती है तो फिर से tipu sultan की जयंती मनाई जाएगी। इसको लेकर के चुनावी रैली के दौरान हेमंता विश्व शर्मा ने भी हमला बोला था। उनका कहना था कि अगर आपको tipu sultan की जयंती मनानी है तो आपको भारत में रहने की आवश्यकता नहीं, आप भारत के बाहर जाकर के उनकी जयंती मना सकते हैं, आप पाकिस्तान जा सकते हैं। तो ये चीजें लगातार अब कर्नाटका में देखने को मिल रही है। कैसे पहले उन्हीं पोस्टर का सहारा लिया जाता है, उन्हीं भगवान श्री राम का सहारा लिया जाता है चुनाव को जीतने के लिए, और जब चुनाव जीत जाते हैं तो पोस्टर को हटा दिया जाता है। बता दें कि कई बार समय-समय पर कांग्रेस का हिंदू विरोधी चेहरा लोगों के सामने आया है। उस वक्त भी देखने को मिला था कि जब मनमोहन सरकार थी तब श्री राम के जो पुल है उसको लेकर के एक एफिडेविट दाखिल किया जाता है सुप्रीम कोर्ट में और इसको गलत बता दिया जाता है। साथ ही श्री राम के अस्तित्व पर भी यही congress party थी जिसने सवाल उठाया था। अभी हाल ही में कर्नाटका चुनाव के दौरान mallikarjun kharge का एक वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें उनके माथे पर तिलक लगाया जाता है, लेकिन वो तुरंत उस तिलक को मिटा देते हैं। इसको लेकर के यही कहा जा रहा है कि कांग्रेस जो है अपने खास समुदाय के वोट बैंक को नाराज नहीं करना चाहते हैं, जिसकी वजह से हर बार कांग्रेस तुष्टिकरण की राजनीति अपनाते हुए नजर आती है। और यही वजह है कि mallikarjun kharge ने तुरंत अपने माथे से वो टीका मिटा दिया। बता दें कि कर्नाटक विधानसभा चुनाव में जीत के साथ ही कांग्रेस नेता siddaramaiah के घर के बाहर लगी भगवान श्री राम और बजरंग बली की तस्वीर को हटा दिया गया है। चुनाव के दौरान congress party ने अपने घोषणा पत्र में लिखा था कि सरकार बनाने के बाद बजरंग दल को बैन कर दिया जाएगा। साथ ही इसने हिंदू संगठन की तुलना प्रतिबंधित आतंकी संगठन पीएफआई से भी की थी। बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कांग्रेस पर बजरंग बली के अपमान का आरोप भी लगाया था। इसके बाद कांग्रेस नेताओं ने भी खुद को हनुमान जी का भक्त दिखाना शुरू कर दिया था और इसी क्रम में पूर्व मुख्यमंत्री siddaramaiah के आवास के बाहर दोनों ही देवताओं की तस्वीरें लगाई गई थी, लेकिन अब इन पोस्टरों को हटा दिया गया है। कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु स्थित उनके घर के बाहर लगे इस पोस्टर में उनकी फोटो भी थी। कर्नाटका में 135 सीटों के साथ कांग्रेस को बहुमत मिला है, जबकि BJP छाछठ सीटें ही प्राप्त कर पाई है। इसके बाद लोगों ने कांग्रेस नेताओं को चुनावी हिंदू बताना शुरू कर दिया है। एक व्यक्ति ने तंज कसते हुए लिखा कि कहीं मुस्लिम अपनी वोटिंग वापस लेने की धमकी दे रहे होंगे, शायद इसलिए उन्होंने ऐसा किया। लोगों ने कहा कि चुनाव के साथ साथ ही इनकी भक्ति भी खत्म हो जाती है। वहीं एक Twitter यूजर लिखते हैं कि भाई ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया वाला मीम भी शेयर किया है। कांग्रेस पर हिंदुओं को बेवकूफ बनाने के आरोप भी लगाए जा रहे हैं। एक ने याद दिलाया कि इस पार्टी ने कभी भगवान श्री राम का अस्तित्व भी नकार दिया था। बता दें कि कर्नाटक में कांग्रेस के विधायक दल के नेता का फिलहाल चयन नहीं हुआ है। dk shivakumar और siddaramaiah में से किसी एक को मुख्यमंत्री बनाए जाना है। वहीं देश भर की विपक्षी नेता अब 2024 लोकसभा चुनाव के लिए इसे शुरुआत बताते हुए ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री Modi अजय नहीं है। dk shivakumar ने कहा है कि उन्होंने पार्टी के लिए कई बार त्याग किया है। कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun kharge ने सीएम चुनने के लिए 3 सदस्यीय कमेटी भी बना दी है। वहीं अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर कर्नाटका में dk shivakumar को सीएम बनाया जाता है या फिर siddaramaiah को सीएम बनाया जाता है। हालांकि अगर किसी एक का नाम का भी ऐलान होता है तो इसके बावजूद जो तस्वीरें राजनीतिक विशेषज्ञों की माने तो यही कहा कही जा रही है कि कर्नाटका में उथल-पुथल की स्थिति इसके बाद भी देखने को शुरू हो सकती हो और कहीं ऐसा ना हो कि कांग्रेस जीतने के बावजूद हार जाए क्योंकि उन्होंने अपना मुख्यमंत्री गलत चुन लिया। इसी के साथ ही जिस तरीके से कांग्रेस का एक बार फिर से पर्दाफाश हुआ है, तो वहीं इसको लेकर के अब तमाम तरीके की बातें लोग सोशल मीडिया पर करते हुए नजर आ रहे हैं। लोगों का कहना है कि भारत जोड़ो यात्रा के दौरान काफी ज्यादा संख्या जो है वो एक खास तुष्टिकरण की राजनीति के लिए, खास वोट बैंक को लुभाने के लिए Rahul Gandhi ने की और शायद इसका असर जो है कर्नाटका के वोटिंग में भी देखने को मिला है, क्योंकि जहां BJP को मुस्लिम वोट केवल तीन फीसदी मिले हैं, तो वहीं अगर हम कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस को टोटल बयासी फीसदी मुस्लिम वोट मिले हैं। ये अपने आप में दर्शाता है कि आखिर कांग्रेस को लेकर के आ, मुसलमानों का कितना ज्यादा भरोसा है और उन्होंने ज्यादातर कांग्रेस को ही वोट दिया है। लेकिन वहीं दूसरी ओर देखने को मिलता है कि बेलगांव जैसे इलाके में कर्नाटका के पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जाते हैं, बाकायदा पाकिस्तान के झंडे भी लहराए जाते हैं। हालांकि इस मामले को लेकर के पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है और आरोपियों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है। तो वहीं दूसरी ओर एक बार फिर से tipu sultan को लेकर के यहाँ पर लोग नारेबाजी करते हुए नजर आते हैं। एक बच्चे को tipu sultan बना करके बाकायदा tipu sultan की नारेबाजी की जाती है, जिंदाबाद के नारे लगाए जाते हैं। इससे तमाम लोग लगातार ये सवाल उठा रहे हैं कि एक बार फिर से अब कर्नाटका में कांग्रेस का असली चेहरा दिखाई देना शुरू हो गया है कि कैसे भगवान श्री राम और बजरंग बली के पोस्टर को एक किनारे किया जाता है और दूसरी तरफ पाकिस्तान और tipu sultan की जय जयकार लगाना लोगों ने शुरू कर दिया है। बता दें कि लगातार कर्नाटका को लेकर के जो चुनावी घमासान देखने को मिला था, हालांकि ये शुरुआत जो है वो कामों को लेकर के हुआ था, प्रधानमंत्री को किस तरीके से आपत्तिजनक टिप्पणी की इस बात से शुरू हुआ, लेकिन ये चुनाव जो है वो धीरे धीरे बजरंग दल और बजरंग बली तक जाकर के सिमट गया। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।